तो दोस्तों, आज मैं आपको रेस्टोरेंट से भी अच्छा दाल मखनी बनाने का तरीका बताने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। दाल मखनी बनाने के लिए 200 ग्राम साबुत या खड़ा urad dal और 100 ग्राम राजमा लिया है। राजमा urad dal से आधा क्वांटिटी में लें। यदि आपके पास राजमा नहीं है तो आप काला चना या चना दाल का यूज़ कर सकते हैं। इसे सात से आठ घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दें ताकि अच्छे से ये भीग जाए। जैसे कि आपको मॉर्निंग में बनाना है तो ओवरनाइट तक के लिए इसे भिगो कर रख दें पानी में। ये अच्छे से भीग गया है। इसे इस तरीके से घिस घिस कर दो से तीन बार धुल लें और पानी अलग कर दें इसका। ये दाल और राजमा अच्छे से धुल लिया है दो से तीन बार। अब इसे प्रेशर कुकर में पकाना है। इसे कुकर में डाल दिया। देखिए इसका छिलका नहीं निकालना है। इसे उबालने के लिए 300 से 400 ml पानी लें। देखिए इतना, और नमक स्वाद अनुसार मिलाएं इसमें। अब इसे तीन से चार सीटी आने तक मीडियम फ्लेम पे पकाएं। तब तक मसाला तैयार करते हैं दाल मखनी के लिए। कढ़ाई में दो टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल लें। देखिए इतना। वन टेबल स्पून घी लें। घी डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए जरूर डालें। दाल मखनी के लिए यूज किया है तीन लहसुन, अदरक का छोटा टुकड़ा, हरी मिर्च, एक मीडियम साइज प्याज, तीन टमाटर। इसका मसाला तैयार करेंगे। कढ़ाई गर्म हो गई है। इसमें हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून राई, दो तेजपत्ता डालें। हरी मिर्च स्वादानुसार यूज करें आप। अदरक लहसुन का पेस्ट डालें और इसे मिक्स कर लें। एक मीडियम साइज प्याज बारीक काट कर यूज करें। यदि आप प्याज नहीं खाते हैं तो ना डालें, इसके बिना भी दाल मखनी बहुत अच्छी बनेगी। इसे मिक्स कर लें अच्छे से। प्याज को हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएं आप। प्याज हमारी हल्की गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, देखिए इस तरह की। अब इसमें मसाला ऐड करते हैं। वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर मिलाएं। इसे मिक्स कर लें। फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ही अच्छी लगती खाने में। इसमें लाल मिर्च पाउडर स्वाद अनुसार ऐड करें आप। ये टमाटर का पेस्ट है, इसे मिक्स कर लें। टमाटर को बारीक पीसकर इसमें डालते हैं तो बहुत ही अच्छा इसमें कलर आता है। ये देखने में भी बहुत अच्छी लगती है। इसे मिक्स कर लें अच्छे से आप। इस मसाले को दो से तीन मिनट तक पकने दें। कुकर को खोलकर देखते हैं, ये कुकर भी ठंडा हो गया है। ऐसे दबाकर देखें तो ये राजमा भी अच्छे से पक गया है। ये कढ़ाई का मसाला भी रेडी है। इसमें इस दाल को पलट दें और इसे दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकने दें। यदि आपकी दाल मखनी गाढ़ी है तो इसमें गर्म पानी डालें, ठंडा पानी ना डालें। यदि ठंडा पानी डालेंगे तो दाल अलग दिखेगी और पानी अलग दिखेगा। नमक इसमें स्वादानुसार मिलाएं आप। दो टेबल स्पून दाल मखनी मसाला डालें। यदि दाल मखनी मसाला नहीं है आपके पास तो दो चम्मच सूखा धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला का यूज करें, तभी अच्छा टेस्ट आएगा। इसे मिक्स कर लें आप और इसे तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकने दें।
दाल मखनी जब अच्छे से पक जाए तब इसमें मक्खन डाल दें। मक्खन को ज़्यादा गर्म ना करें, यदि ज़्यादा आंच पे रखेंगे इसको तो ये काला हो जाएगा मक्खन। देखिए इतने ऊपर से इसको गर्म करें। जब मेल्ट हो जाए तो इसमें लाल मिर्च पाउडर डालें और इसमें मिला दें दाल मखनी में। ये दाल मखनी बनकर तैयार है। इसमें आप धनिया पत्ती डाल दें और यदि आप क्रीम डालना चाहते हैं तो क्रीम डाल दें। ध्यान रखें जब ये ठंडी हो जाए उसके बाद ही क्रीम डालें। यदि आप गर्म में डालेंगे तो ये क्रीम फट जाएगी। जब ये ठंडी हो जाए तभी डालें। यदि आपके पास क्रीम नहीं है तो क्रीम की जगह आप मलाई डाल सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए।